Welcome everyone, मैं हूँ प्रतीक्षा। गाइस, आज की कहानी है एक Crocodile की। ऐसा Crocodile जो बोलता नहीं है लेकिन गाना जरूर गाता है। कैसा हो कि जब वो एक फैमिली का पेट बन जाए, लेकिन क्या इस पेट को रखना लीगल होगा? तो चलिए फिर बिना प्रतीक्षा कराए आज हम ऐसे ही एक गाने वाले पेट Crocodile की कहानी सुनते हैं। मूवी के स्टार्टिंग में हम एक मैजिशियन को देखते हैं जिसका नाम हेक्टर था। उसका लक मैजिक में थोड़ा कम चल रहा था। उसके शोज को ज्यादा लोग पसंद नहीं करते थे, इसी कारण उसे शो से बाहर निकाल दिया जाता था। उसे अब अपने मैजिक के अंदर कुछ नई क्रिएटिविटी करनी थी, इसी कारण वो एक पेट शॉप में आता है जहाँ उसे कोई अच्छा सा पेट चाहिए था। तभी उसे कुछ गाने की आवाज आती है। उसी गाने की आवाज को फॉलो करता हुआ वो एक केज तक पहुँच जाता है जहाँ पे उसे एक बहुत ही छोटा सा Crocodile मिलता है। इतने प्यारे Crocodile को गाते हुए देखकर हेक्टर उसे अपने साथ ले जाता है। हेक्टर ने इस Crocodile का नाम Lyle रखा था। Lyle अब अपने केज से निकल के किसी नई जगह पे आया था, इसी कारण वो पहले गाना नहीं गाता और शायद उसे ठंड भी लग रही थी। तब हेक्टर ने उसे अपना स्कार्फ निकाल के दिया और देखते ही देखते अब Lyle भी गाना गाना शुरू कर देता है। हेक्टर और Lyle अब बहुत अच्छे दोस्त बन गए थे। घर में रह के Lyle हर परफॉर्मेंस को अच्छी तरीके से परफॉर्म करता था। अब Lyle थोड़ा बड़ा हो गया था। हेक्टर ने अपने सारे पैसे एक बहुत बड़े शो के ऊपर लगा दिए थे क्योंकि उसे पूरा कॉन्फिडेंस था कि Lyle वहाँ गाना गाएगा और लोग उसे बहुत पसंद करेंगे। शो के स्टार्ट होते ही हेक्टर गाना गाना शुरू करता है, लेकिन Lyle की आंखों से जब पर्दा हटता है तो उसने इतनी सारी ऑडियंस पहली बार देखी थी और वहीं पे उसका पूरा कॉन्फिडेंस खत्म हो जाता है। हेक्टर Lyle को बहुत समझाता है कि प्लीज गाना गाओ, मेरा सब कुछ इस पे दाव लगा हुआ है, तुम प्लीज कुछ तो बोलो। लेकिन Lyle इतनी सारी ऑडियंस को देख के कुछ भी नहीं बोलता और उसी समय पर्दा गिरा दिया जाता है, यानी कि शो खत्म और शो पूरी तरीके से फ्लॉप था। अब Lyle के पास अपना घर भी नहीं था, उसे और पैसे कमाने थे और साथ ही Lyle का बोझ भी अपने ऊपर नहीं रखना था। इसी कारण वो Lyle को झूठ बोल के जाता है कि तुम बस यहाँ रुकना, मैं अभी थोड़ी देर के अंदर आ जाऊंगा। इसी के साथ सीन यहाँ डेढ़ साल आगे शिफ्ट हो जाता है। अब हेक्टर के घर को किसी फैमिली ने खरीद लिया था। यहाँ पे प्रॉपर्टी डीलर इस फैमिली को घर के बारे में अच्छे से बता देती है। इसी समय यहाँ पे एक नेबर आते हैं जिनके पास में लॉरेटा नाम की कैट थी। छोटे लड़के का नाम जॉश था जो कि लॉरेटा को प्यार करने के लिए आगे बढ़ता है, लेकिन ये नेबर इतना ज्यादा नकचढ़ा था कि वो लॉरेटा को हाथ तक भी नहीं लगाने देता और कहता है कि अगर तुम्हें यहाँ रहना है तो कोई शोर शराबा कुछ भी नहीं करना है। जॉश कई बार लॉरेटा के लिए खाने पीने की चीजें रखा करता था। एक दिन जॉश को अपने घर के ऊपर वाले हिस्से में से कुछ आवाजें आने लगती है। इसी कारण जब वो चेक करने के लिए ऊपर जाता है तो उसे ग्लास का एक बहुत बड़ा बॉक्स दिखाई देता है जिसके अंदर एक Crocodile था और उस पे एक नोट भी लिखा था कि ये Crocodile मैजिशियन हेक्टर का है, अगर आप लोगों को ये मिले तो इसका ध्यान जरूर रखना। जॉश को लगा था कि ये मैजिशियन का कोई इंस्ट्रूमेंट होगा, कोई टॉय होगा, इसी कारण वो बिना ध्यान दिए वहाँ से चला जाता है। जॉश ने नई नई स्कूल ज्वाइन करी थी जहाँ उसे एडजस्ट होने में थोड़ा टाइम भी लगा था। इसी के साथ जॉश जब वापस से रात में घर आ जाता है तो उसी रात को जॉश को गाने की आवाजें आने लगती है। जॉश और लॉरेटा दोनों ही ऊपर की तरफ देखते हैं और इस बार जॉश गाने की आवाज को फॉलो करता हुआ ऊपर पहुंच जाता है।
इस बार कांच का कैबिनेट खाली था और पलटने पे जॉश को Lyle दिख जाता है। जितना जॉश डरा हुआ था उससे ज्यादा Lyle भी डरा हुआ था। लॉरेटा Lyle के ऊपर अटैक करती है और उसके ऊपर कूदने वाली थी। Lyle डर के मारे बस चिल्ला ही रहा था और उसी बीच में लॉरेटा उसके मुंह के अंदर चली जाती है। डर के मारे Lyle वहाँ से भागने लगता है। जॉश उसका पीछा करते हुए बहुत दूर तक आ जाता है। अब जॉश और Lyle दोनों ही एक जगह पे रुक जाते हैं, जहाँ पे जॉश कहता है कि रुको, मैं तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुँचाऊंगा। इतनी ही देर के अंदर Lyle भी अपने मुंह के अंदर से लॉरेटा को उगल देता है। जॉश को बिलीव नहीं होता कि Lyle इनकी बातों को सुन रहा है और समझ रहा है। इसी कारण वो कहता है कि अच्छा, अब मुझे घर जाने का रास्ता तो बता दो। इसका मतलब था कि Lyle और जॉश के बीच में दोस्ती हो चुकी थी और जाने से पहले जॉश कहता है कि मैं जल्द ही तुमसे मिलने के लिए आऊंगा। जॉश को एक नया पैट मिल गया था। जॉश की मॉम एक शेफ थी, लेकिन वो अभी अपने काम पे फोकस नहीं कर पा रही थी। उन्होंने एक चीज नोटिस करी थी कि जो बार बार में उनके हस्बैंड कुछ चॉकलेट चेरीज को डस्टबिन में फेंक रहे थे, वो पैकेट बार बार में बाहर कैसे आ रहा है। जॉश को Crocodile के बारे में सब कुछ जानना था, इसी कारण वो एक दिन लाइब्रेरी में बैठ के कई सारी बुक्स निकाल लेता है। इसी टाइम पे जॉश के क्लासमेट भी आती है जो उसे पूछती है कि आखिर तुम क्या पढ़ रहे हो। तब जॉश बताता है कि बस यूं ही मैं किसी पेट के बारे में जानकारी ले रहा हूँ। और अब यहाँ पे जॉश और Lyle रात को वापस इकट्ठे होते हैं। Lyle जॉश को अपने साथ लेके जाता है। Lyle यहाँ पे रह रह के शहर की बहुत सारी अलग अलग गलियां जान चुका था, क्योंकि रात को भूख लगने पे वो डस्टबिन में जाता था और अब वो जॉश के साथ में भी ऐसा ही करता है। जॉश इन सारी चीजों को लेके बहुत फन करता है, डस्टबिन में जाना, वहाँ से खाना लाना और अब ये लोग अपने ही टेरिस पे बैठ के उसी खाने के साथ में बहुत अच्छा डिनर सेटअप करते हैं। जॉश पहले काफी अपसेट रहा करता था, लेकिन Lyle के मिलने के बाद वो बहुत खुश रहने लगा था। अगली सुबह जॉश और Lyle दोनों एक साथ ही काउच पे मिलते हैं। उसी टाइम जॉश की मॉम ऊपर आ जाती है और डर के मारे बहुत जोर से चिल्लाती है कि आखिर इतना बड़ा Crocodile घर में क्या कर रहा है। वो जॉश को अपने साथ नीचे लेके जाती है। जॉश अपनी मॉम को समझाने की बहुत कोशिश करता है कि ये फ्रेंडली पेट है, ये कुछ भी नहीं करता, लेकिन मॉम इतनी ज्यादा डरी हुई थी कि उन्हें कुछ समझ नहीं आता। इतनी देर में Lyle भी नीचे आ जाता है और उन्हें शांत करने की कोशिश करता है। ये स्कूल जाने का टाइम था। जॉश अपनी मॉम को सब समझाता है कि प्लीज आप शांत हो जाइए, डैड को मत बताइए, नहीं तो वो उसे घर से बाहर निकाल देंगे। जॉश की मॉम अभी भी डरी हुई थी और जॉश के फादर को कॉल भी कर देती है, लेकिन जॉश के इतने रिक्वेस्ट करने के बाद में वो Lyle के बारे में कुछ भी नहीं बताती। यहाँ हम देखते हैं कि Lyle बाथ टब के अंदर बहुत अच्छे से एंजॉय कर रहा था और गाना गा रहा था। यहाँ जॉश की मॉम उसे मारने के लिए आने ही वाली थी कि Crocodile भी बेचारा डर जाता है, क्योंकि वो इस टाइम पे नहा रहा था। और अब Crocodile नीचे आता है और जॉश की मॉम जिनका नाम प्रेम था उनके साथ में गाना गाने लगता है। प्रेम थोड़ी सी शांत हो जाती है और इतनी ही देर में Lyle अपना यहाँ पे टैलेंट दिखाता है। उसे कुकिंग करना भी आता था। वो कुकिंग करते करते प्रेम को एकदम शांत कर देता है। अब प्रेम और Lyle दोनों मिलके एक साथ कुकिंग करते हैं। प्रेम को भी Lyle के साथ टाइम स्पेंड करके बहुत अच्छा लग रहा था, क्योंकि उन्होंने भी कई टाइम बाद में कुकिंग करी थी और उन्हें अब एक पार्टनर भी मिल गया था। यहाँ जॉश जब आता है तो उसे पता चलता है कि प्रेम और Lyle दोनों ने मिलके बहुत बड़ा केक और काफी सारी डिशेस भी बनाई है। जब जॉश के फादर घर पे आते हैं तो उन्हें समझ में नहीं आता कि जो घर का माहौल एकदम नेगेटिव था वो एकदम पॉजिटिव कैसे हो गया है।
जॉश और प्रेम दोनों ही बहुत खुशी खुशी रहने लगे हैं। तो आखिर इसके पीछे वजह क्या है? और अब मिसेस प्रेम ने सोच लिया था कि वो जॉश के फादर को Lyle के बारे में बता देंगी, इसीलिए अगली सुबह मिसेस प्रेम जॉश के फादर को Lyle के सामने ले जाती है और सेम सीन वापस से होता है। जॉश के फादर भी डर जाते हैं और Lyle भी बेचारा डर जाता है। यहाँ जॉश के फादर मिसेस प्रेम और जॉश को लेके घर से भागने लगते हैं कि इतना बड़ा पेट यहाँ पे कैसे रह रहा है, तुम इसके बारे में कुछ भी कहो लेकिन है तो ये वाइल्ड ही ना, ये कभी भी हमें मार सकता है, यहाँ से जल्द से जल्द निकलो। ऑलमोस्ट ये लोग दरवाजे तक पहुँच गए थे। मिसेस प्रेम अपने हस्बैंड को समझाने की बहुत कोशिश करती है और इतनी ही देर के अंदर इनके दरवाजे की घंटी बजती है और जब दरवाजा खुलता है तो यहाँ पे एंट्री होती है हेक्टर की। Lyle को तो पता था कि वो इस घर के अंदर अपना Crocodile छोड़ के गया है, इसलिए वो अंदर आते ही Lyle को आवाज देने लगता है। Lyle नीचे उतर के तो आता है लेकिन वो हेक्टर से बहुत नाराज था क्योंकि वो Lyle को अकेला छोड़ के चला गया था। कुछ ही देर के अंदर हेक्टर उसे बातें करने लगता है, गाना गाने लगता है और Lyle की नाराजगी भी खत्म हो जाती है। तब जाके जॉश के फादर को समझ में आता है कि ये Crocodile फ्रेंडली Crocodile है, एक पेट Crocodile, वाइल्ड बिल्कुल भी नहीं है। जब हेक्टर से पूछा जाता है कि ये घर तो तुमने सेल कर दिया था तो फिर आखिर तुम यहाँ पे कैसे आए, तब हेक्टर बताता है कि मेरे पास इस घर की एक अथॉरिटी है जिसमें मैं पूरे साल में पंद्रह दिन के लिए कभी भी यहाँ पे आके रह सकता हूँ और इसी कारण मैं यहाँ पे रहने आ गया। अब जॉश के फादर को गुस्सा तो आता है कि अब वो कैसे हेक्टर को बाहर निकाले, लेकिन वो कुछ भी नहीं कर सकते थे। इसी के साथ हम जॉश के फादर की परेशानी भी देखते हैं। मिस्टर प्रेम इसलिए परेशान थे क्योंकि उनका स्कूल अच्छे से नहीं चल रहा है, क्लास के अंदर बच्चे उनकी बात नहीं मानते, उनका मजाक उड़ाते हैं और उनके पास अभी कॉन्फिडेंस भी नहीं था। Lyle Crocodile इतना ज्यादा समझदार था कि उसे मिस्टर प्रेम के बारे में भी पता चल गया था कि वो परेशान थे। इसी कारण वो एक दिन मिस्टर प्रेम को ऊपर बुलाते हैं और उन्हें अपना चैंपियन सूट दिखाते हैं कि वो किस तरीके से पहले के टाइम पे बहुत ही शानदार चैंपियन हुआ करते थे। इसी के साथ इन दोनों के बीच में शानदार वाली फाइट होती है जहाँ पर अब मिस्टर प्रेम जीतने लगे थे और Lyle जान करके खुद को हरा लेता है। मिस्टर प्रेम के अंदर वापस से अपना कॉन्फिडेंस बिल्ड होता है कि वो कैसे एक बहुत ही अच्छे टीचर हैं और वो बच्चों को भी संभाल सकते हैं। मिस्टर प्रेम स्कूल के अंदर जाके अब सारे क्लास के बच्चों को कंट्रोल कर लेते हैं। इसी कारण मिस्टर प्रेम भी अब Lyle को लेके बहुत खुश थे। अब यहाँ पे हेक्टर Lyle के साथ में हमेशा प्रैक्टिस किया करता था क्योंकि ये लोग मिलके फिर से एक नए शो की तैयारी कर रहे थे जिसकी audience mister Prim, Mrs Prim और जॉश तीनों ही थे। यहाँ मिस्टर प्रेम के नेबर को बहुत प्रॉब्लम होने लगी थी क्योंकि उन्हें हर रात गाने की आवाजें आने लगती थी। इसी कारण उन्होंने सोसाइटी की एक मीटिंग बुलाई जिसके बारे में उन्होंने जॉश की फैमिली के लिए कहा कि इनके घर से बहुत आवाजें आती है और ये सोसाइटी बिल्कुल शांत सोसाइटी है जिसमें आवाजें आना बिल्कुल इलीगल है। और अब इसी टाइम यहाँ हेक्टर आ जाता है जो कि जॉश की फैमिली की हेल्प करता है और इसके नेबर की सच्चाई के बारे में सब कुछ बता देता है कि कैसे उसने सारे नेबर्स के घरों पे नजर रखने के लिए बिना परमिशन लिए ही कैमरे लगाए हैं। ये बात सुन के सारे नेबर्स को बहुत गुस्सा आता है। यहाँ पे कोई भी लीगल एक्शन ले सकता था लेकिन फिर भी किसी ने लीगल एक्शन नहीं लिया और सभी नाराज होकर वहाँ से चले जाते हैं। हेक्टर ने जॉश की फैमिली की हेल्प करी थी लेकिन इस नेबर ने फिर हेक्टर को नहीं छोड़ा।
जाते हुए इसने हेक्टर को रोका और जॉश की फैमिली पे कोई भी केस नहीं करने के बारे में कहा, लेकिन साथ ही हेक्टर को इस जगह को छोड़ के जाने के बारे में भी कहा। एक बार फिर से हेक्टर ने सोचा था कि Lyle अब पूरी तरीके से प्रिपेयर्ड है, उसको लोगों से डर नहीं लगता है और वो कॉन्फिडेंटली परफॉर्म कर पाएगा, लेकिन उस बार भी Lyle परफॉर्म नहीं कर पाता है। बहुत बड़ा शो ऑर्गेनाइज करने के बावजूद भी हेक्टर का वो शो फ्लॉप हो जाता है। Lyle हालांकि लोगों के बीच में घूम रहा था, लेकिन लोगों को ऐसा लगा था कि किसी इंसान ने एक Crocodile का कॉस्ट्यूम पहना है, इसी कारण Lyle कभी भी नहीं पकड़ा गया। लेकिन घर पे पहुंचते ही वाइल्ड कंट्रोल टीम के लोग यहाँ पे पहुंच जाते हैं और Lyle को एज अ वाइल्ड एनिमल पकड़ के अपने साथ ले जाते हैं। ये सब कुछ इनके नेबर ने किया था। जब वो जॉश की फैमिली को यहाँ से निकाल नहीं पाया तो उसने Lyle की कंप्लेन कर दी। जॉश को अब एक जू में रखा जाता है जहाँ पे और भी कई सारे क्रोकोडाइल्स थे। कुछ टाइम बाद में जॉश की पूरी फैमिली Lyle से मिलने के लिए आती है। Lyle और जॉश की फैमिली दोनों ही आपस में एक दूसरे को बहुत मिस कर रहे थे। अब जैसा कि वो Crocodile का केज था, इसलिए जॉश की फैमिली को वहाँ ज्यादा देर तक नहीं रोका जाता है, उन्हें भेज दिया जाता है। हेक्टर यहाँ पे Lyle की मदद करना चाहता था, इसी कारण वो जॉश के पास आता है और कहता है कि मैं आज Lyle को वहाँ से बाहर निकालने वाला हूँ, तुम इसमें मेरी मदद कर सकते हो। लेकिन जॉश हेक्टर से गुस्सा था क्योंकि उसने Lyle के जाने पे कोई भी रिएक्ट नहीं किया था। हेक्टर को ये सारी चीजें फील हो रही थी कि उसने नेबर की मदद करके बहुत बड़ी गलती कर दी है, लेकिन अब वो खुद की गलती को सुधारना चाहता है। हेक्टर ने जॉश को बोला था चार बजे जू जाने वाला हूँ, जैसे ही यहाँ पे शिफ्ट चेंज होगी उसी समय मैं Lyle को बाहर निकाल लूंगा। पहले तो जॉश नहीं आता है, लेकिन बाद में जॉश भी हेक्टर की मदद के लिए पहुंच जाता है। अब हेक्टर एक मैजिशियन था, इसी कारण वो वहाँ के सिक्योरिटी गार्ड को उन्हीं के हैंडकफ से बांध के अंदर तक पहुंच जाता है। जब तक Lyle नहीं आया था तब तक वहाँ पे और क्रोकोडाइल्स भी पहुंच गए थे, जो कि सारे मिलके हेक्टर पे अटैक करने ही वाले थे कि इतनी देर में Lyle बाहर आ जाता है। इस बार Lyle का दिल टूट गया था, इसी कारण वो हेक्टर से बहुत दूर खड़ा था। हेक्टर Lyle से माफी मांगता है और अब Lyle हेक्टर और जॉश के साथ में बाहर की तरफ चला जाता है, लेकिन बाहर जाते ही इन्हें पता चलता है कि बहुत बड़ी टीम इनके सामने ही खड़ी है। हेक्टर कहता है कि तुम यहाँ से भागो, इसका इंतजाम मैं करता हूँ। हेक्टर के पास में फॉग बॉल्स थी, उसी के फॉग के अंदर जॉश वहाँ से Lyle को लेके भागने लगता है। अब Lyle को सभी लोग जान चुके थे कि एक खुला Crocodile शहर के अंदर घूम रहा है। हेक्टर पकड़ा गया था। इन दोनों को अब यहाँ से भागना ही था और प्रूफ भी करना था कि Lyle एक फ्रेंडली पेट है। जॉश एक बाइक चलाता है और Lyle को अपने साथ बिठा के एक टैलेंट शो में पहुंच जाता है। जॉश ने पहले ही अपनी फ्रेंड को कॉल कर दिया था और उसकी मदद से बैक स्टेज से होते हुए ये लोग मेन स्टेज तक पहुंचने वाले थे। इस बार भी Lyle बहुत डरा हुआ था। जॉश यहाँ पे गाना गाने लगता है और बार बार में Lyle को बुलाने लगता है कि प्लीज यहाँ पे आके गाना गाओ। हालांकि जॉश तो बहुत गंदा गाना गा रहा था, लेकिन Lyle को समझ में आ गया था कि अब उसके पास में ये आखिरी मौका है। देखते ही देखते Lyle ने भी गाना शुरू कर दिया और सारे ऑडियंस उसके गाने की दीवानी हो गई। यहाँ पे जॉश की फैमिली भी आ गई थी और साथ में पुलिस कंट्रोल टीम भी आ गई थी। इसी के साथ सीन यहाँ पे कोर्ट रूम में शिफ्ट होता है क्योंकि नेबर ने जॉश की फैमिली पे केस कर दिया था कि इन्होंने एक वाइल्ड एनिमल को घर में रख रखा है। कहा जाता है कि ये जॉश की फैमिली को सोसाइटी से निकाल दिया जाए, नहीं तो ये वाइल्ड एनिमल सबके लिए खतरनाक हो सकता है। हालांकि इस टाइम पे नेबर की बात सच थी क्योंकि इतने वाइल्ड एनिमल को घर पे रखने के लिए लाइसेंस चाहिए जो कि जॉश की फैमिली के पास नहीं था। और इतने ही देर के अंदर एक बार फिर से यहाँ हेक्टर की एंट्री होती है जो कि अपने साथ में एक डॉक्यूमेंट लाया था। ये डॉक्यूमेंट उसकी ग्रैंड मदर का था जिसके अंदर वाइल्ड एनिमल्स को रखने की परमिशन बहुत सालों पहले से उसे मिली हुई थी। और अब जब इनके पास में लीगल डॉक्यूमेंट था तो जॉश की फैमिली के पास में Lyle को रखने की लीगल परमिशन थी। ये नेबर एक बार फिर से चिल्लाने लगता है क्योंकि इस बार तो इनकी कैट लॉरेटा भी सीधा जॉश के पास आ गई थी। गुस्से में आके मिस्टर प्रिम नेबर को सीधा नीचे गिरा देते हैं और अब Lyle हमेशा हमेशा के लिए प्रिम फैमिली के साथ रहने लगा था। ये सब लोग साथ में पिकनिक भी जाया करते थे। तो गाइज ये मूवी आप सभी लोगों को कैसी लगी मुझे जरूर बताइएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं आप सभी लोगों से अगली मूवी में, तब तक के लिए टाटा।